अधित्तर केसेज में, ना तो अस्पताल जाने की जरूर्ट पढ़ रही है, ना अक्सिजन की जरूर्ट पढ़ रही है, ना आईस्यू की जरूर्ट पढ़ रही है, ना वेंटीलेटर की जरूर्ट पढ़ रही है, बहुत ही माइल्ड केसेज हैं और बहुत ही एसिम्टोमेट केसे से निपटने के लिए लेकिन फिर भी हम नहीं चाहते कि बुखार भी हो आपको आपको करोना हो किसी भी तरह का तो हम नहीं चाहते कि करोना फैले इसलिए बार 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 अपील कर रहे हैं आपसे सबसे अपील कर रहे हैं कि भई मार्केट में जाओ घर से बाहर कहीं भी जाओ तो मास्क जरूर पहन के रखें हमें जिम्मेदार बनना है लेकिन डरना नहीं है थोड़ा सा दुख होता है जब देखते हैं मार्केट के अंदर इतनी भीड है मौल के अंदर इतनी भीड है तस्वीर आती है वीडियो आते हैं और इतनी भीड में किसी ने मास्क नहीं पैन रखा अगर आप अपना ख्याल नहीं रखेंगे तो फिर कौन रखेगा जो हम जितनी सक्तियां कर रहे हैं वो भी इसी के लिए कर रहे हैं क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपके धर में करोना आए अभी कुछ महीने पहले हमने एक graded action plan बनाया था मतलब यह कि अगर करोना इतना परसेंट हो जाएगा तो हम यह यह चीजे बंद करेंगे इतना परसेंट हो जाएगा तो हम यह यह चीजे बंद करेंगे वो इसलिए बनाया था ताकि हर बार रोज बैठके देखना ना पड़े यार ये कर दें ये बंद करें ये बंद ना करें ताकि एक scientific तरीके से पता रहे कि इतना करोना हो जाएगा तो ये बंद कर देंगे इतना करोना हो जाएगा तो ये बंद कर देंगे उसमें हमने लिखा था कि अगर 0.5% से ज्यादा positivity rate होगा दो दिन तक लगातार तो ऐसे हाला के अंदर येलो लेवल आ जाएगा एक लेवल वन आ जाएगा और उसमें हम ये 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 चीजे बंद करेंगे तो 0.5% से ज्यादा दो तिन दिन से चल रहा है इसलिए लेवल वन जो है ग्रेड एक्शन प्लान का उसको लागू करने का निरने लिया गया है कुछ चीजों के ओपर पाबंदियां लगाई जा रही है इसकी पूरा डिटेल्ड ओर्डर आपके सामने आ जाएगा कि कौन-कौन सी चीजों पर क्या-क्या पाबंदियां लगाई जा रही है लेकिन ये पाबंदियां आपके लिए लगाई जा रही है मैं जानता हूँ आप सब लोग ठक च जरूरी है इसलिए पाबंदियां लगाई जा रही हैं मेरी आप से हाज जोड़ के विंतिया है कि आप सब लोग इन पाबंदियों का जरूर से जरूर पालन करें जैसे मैंने बताया कि यह कोरोना बहुत माइल्ड है हम देख रहे थे पिछले एक महीने का डेटा एक महीने के अंदर ना तो ऑक्सीजन की खपत बढ़ी है दिल्ली के अंदर ना ही वेंटिलेटर की जादा जरूरत पड़ रही है ना ही आईसीव के अंदर जादा लोगों को जाने की जरूरत पड़ रही है तो इससे यह जाहर है कि जो लोग इससे नए ओमिक्रोन से प्रभावित हो र रहे हैं तो चिंता करने के जरूरत नहीं है जिम्मेदार बनने के जरूरत है हम मैं परस्नली व्यक्तिगत तरीके तोर पे एक एक मिनट नज़र रखे हुए हूं सिच्वेशन के उपर और मैं समय समय पे आके आपके साथ बात करता रहूँगा अगर कुछ भी खत्री की बा भारी भीड लग रही है फिर हमें मार्केट बंद करने पड़ेंगे वो तो अच्छी चीज नहीं है फिर लोगों की रोजी रोटी जाती है आपका भी वो खराब हो जाता है तो हम चाहते हैं कि बाहर निकलें तो मास्क पहन के निकलें भीड ना करें सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और बार बार हाथ दोते रहें नमस्का